आज मैं आप सभी के साथ वापस से 45 मिनट में फुल इंडियन डिनर की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसमें सारी चीज़ें इंक्लूड हैं और हाँ ये बहुत ही Healthy है। और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल है। और ये देखिए, आप सारी चीज़ें देख सकते हैं जिसे हम 45 मिनट में तैयार करेंगे। तो चलिए फटाफट बनाने चलते हैं। आज हम सूखी सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं, बीन्स, मटर और गाजर की। तो इन्हें मैंने कट कर लिया है और ये मेरी क्वांटिटी है, आप अपनी क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाँ, अच्छे से साफ़ करके इसे कट करना है। और ये देखिए, इसे हम बनाएंगे बिना लहसुन प्याज के। बहुत ही सिंपल सब्जी बननी है, फाइव मिनट में, टेन मिनट में रेडी हो जाएगी। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। एक कढ़ाई लेंगे जिस पे मैं टू टेबल स्पून ऑयल डाल रही हूँ। गैस मैंने ऑन कर दिया है और गैस का फ्लेम अभी हाई है। और जैसे ही हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। और ये देखिए, हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब मैं वन फोर टी स्पून इसमें हींग डाल रही हूँ, वन फोर टी स्पून राई डाल रही हूँ, वन फोर टी स्पून ही मैं इसमें सौंफ और जीरा डाल रही हूँ। और ये देखिए, इन्हें हम अच्छे से कड़काएंगे थर्टी सेकेंड के लिए। इसके बाद हम डाल देंगे अपनी हरी मिर्च। दो हरी मिर्च ली है मैंने, इन्हें कट कर लिया है और इसे भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। और अब हम डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और अपनी कटी हुई सब्जियां। देखा ना कितना आसान है, कितना सिंपल है और हमें इसमें अभी एक्स्ट्रा कुछ भी ऐड नहीं करना है। अच्छे से मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं ये सब्ज़ी पकाने में हमें बिल्कुल समय नहीं लगना है, क्योंकि ये वैसे ही सॉफ्ट होती है, इन्हें हल्का सा सॉफ्ट करना है। और ये देखिए, अब हम इसमें नमक डालेंगे और नमक स्वाद अनुसार लेंगे और ढक कर रख देंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। और जब तक हमारी सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो रही हैं, यहाँ पर हम आज बनाने जा रहे हैं palakpaneer. तो उसकी प्रिपरेशन कर लेते हैं। मैंने 200 ग्राम पालक लिया है और पालक हमारी अच्छे से हमने साफ़ कर ली है। उसे उबालने के लिए मैंने गैस पे रखना है। तो मैं कुकर में रख रही हूँ इसे, प्रेशर कुकर में। और ज़रूरी नहीं है सीटी आने तक आप वेट ना करें और जैसे ही पाँच से सात मिनट हो जाएं आप गैस को बंद कर दें, या फिर आप एक सीटी भी ले सकते हैं। और ये देखिए, वहाँ रखा हुआ है मैंने प्रेशर कुकर और यहाँ पाँच मिनट हो गए हैं तो हम अपनी सब्जी चेक कर लेते हैं। अगर इस तरीके से हम काम करेंगे ना तो क्या 45 मिनट क्या 40 मिनट में ही आपकी रेसिपीज़ रेडी हो जाएंगी। और एक बार अच्छे से चलाकर हम इसमें अपने कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे और उसे भी हम ढक कर रख देंगे पाँच मिनट के लिए, जिससे हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। और हाँ, इसमें हम हाफ टी स्पून डाल रहे हैं सब्ज़ी मसाला और थोड़ा सा ही हम डालेंगे इसमें आमचूर पाउडर, वो भी हाफ टी स्पून के तकरीबन डालेंगे। और वन फोर टी स्पून मैं डाल रही हूँ इसमें गरम मसाला। लीजिए, बस इतना ही पड़ेगा और इसे भी हमें ढक कर रखना है पाँच मिनट के लिए। और जब तक हमारी वो सब्ज़ी अच्छे से रेडी हो रही है तब तक हम क्या करते हैं, अपने palakpaneer की मसालों की प्रिपरेशन कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने दो टमाटर, दो प्याज और कुछ लहसुन की कलियां ली हैं, उन्हें मैंने अच्छे से चॉपर में चॉप कर लिया है। और यहाँ देखिए, जब तक हमने वो सब्जियों को चॉप किया है, यहाँ हमारी ये देखिए ये सब्ज़ी रेडी हो गई है, है ना। पाँच ही मिनट हमें रखने थे।
और ये देख सकते हैं आप, कुछ नहीं इसमें एक्स्ट्रा मिलाना है। और आप देखिए कितनी डिलीशियस सब्ज़ी बनी है बीन्स की हमारी। और इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल पर और चलते हैं अपनी palakpaneer बनाने, है ना। इसे देखिए हरी, हमने हरे धनिए से गार्निशिंग किया है। और palakpaneer बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है, सब्जियां मैंने पहले ही से ही जो भी मसाले बनाने थे उसे कट कर लिया है। अब देख लें उसमें कि उसमें कढ़ाई में पानी ना हो, तो उसके लिए हमने टिश्यू पेपर से अच्छे से साफ़ कर दिया है, पानी ना रह जाए। और अगर तेल डालते समय पानी रह गया ना तो तेल हमारा ऊपर को छिटकने लगेगा। तो इसमें हम टू टेबल स्पून ऑयल डाल रहे हैं, वेजिटेबल ऑयल। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा दो तेज पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे, थोड़ा सा सौंफ डालेंगे और थोड़ा सा ही राई डालेंगे और बाद में ही थोड़ा सा हम हींग पाउडर डालेंगे। और जैसे ये कड़क जाएंगे अपना कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। ये देखिए अब मैं लहसुन इसमें डाल रही हूँ और लहसुन को भी हमें सिर्फ थर्टी सेकेंड के लिए ही भूनना है। इसके बाद हम अपनी इसमें प्याज ऐड कर देंगे और प्याज को हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए, मतलब लाइट गोल्डन कलर आ जाए, हमें उतने तक इसे भूनना है। तो ये भूनने में हमें पाँच से सात मिनट लगेंगे, मीडियम टू हाई फ्लेम पर भूनना है। तब तक हम बाकी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। ये रहा हमारा पनीर, हम टू फिफ्टी ग्राम पनीर ले रहे हैं और इसे क्यूब्स में कट कर लेंगे। और यहाँ हमारी पालक भी देखिए उबल गई है, तो उसे भी हमें चेक करना है। तो ये पनीर तो हमारा देखिए कट हो गया है, तो हम अपनी पाल-, पालक को भी चेक कर लेते हैं। प्रेशर कुकर की सीटी निकल गई है, तो ये हमारी पालक भी अच्छे से उबल गई है, है ना। तो इसका पानी जो है एक्स्ट्रा वो हमें बाहर निकाल कर नहीं फेंकना है, इसी प्रेशर कुकर में ही रखिएगा और इसी में ही हम अपनी पालक को अच्छे से मसल देंगे, हमें मिक्सर में पीसना भी नहीं है। चलिए यहाँ पर हम ग्रेवी का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो टू टेबल स्पून हमने दही लिया है, गाढ़ी दही है अच्छे से, और हाफ टी स्पून लिया है मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और वन टेबल स्पून लिया है मैंने इसमें सब्जी मसाला यानी पनीर बटर मसाला। दस से बारह काजू लिए हैं, थोड़ा सा पानी लिया है और उसको इसमें ऐड करके अच्छा सा फाइन हम पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए ग्रेवी के लिए हमारा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है और यहाँ हमारी प्याज भी अच्छे से भुन गई है, देख सकते हैं आप इसका कलर चेंज हो गया है। तो मैं लास्ट में एक टुकड़ा अदरक का डाल रही हूँ कट करके, लगभग ये आधा इंच होगा और इसे मैं बहुत नहीं भूनना है, ये लास्ट में ही हम डालेंगे जिससे इसका हल्का सा फ्लेवर आता रहे। तो बस हम देखिए प्याज को ऐसे हल्के से दबा दबा कर हल्के से मसल देंगे, क्योंकि हम इसमें ना तो इसे मिक्सी में पीस रहे हैं प्याज को और ना ही हमें पालक को मिक्सी में पीसना है। और ये देखिए ये अच्छे से भुन गई है। तो अब यहाँ पर मैं चिली पाउडर डाल रही हूँ हाफ टी स्पून। ये स्पाइसी वाला चिली पाउडर है और आप स्पाइसी नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और उसमें मैंने डाला था कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तुरंत से ही मैंने जो पेस्ट बनाया था वो भी डाल दिया है और थोड़ा सा जार में रह जाता है तो थोड़ा सा पानी डालकर खंगाल कर उसे भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और अब बराबर से इसको हम अच्छे से भूनेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर, जिससे ये जले नहीं। और हमें तब तक भूनना है जब तक इसका तेल और मसाले दोनों ही अलग-अलग ना हो जाएं। ये इसकी पहचान है कि आपका मसाला लगभग भुन गया है। और ये देखिए हमारा मसाला लगभग भुन गया है।
और अभी इसमें मैंने नमक नहीं डाला है और अभी नहीं डालना है, है ना। तो अब इधर पे हम अपने कटे हुए टमाटर डाल देंगे। ये भी देखिए मैंने मिक्सी में नहीं पीसा है, सारी चीज़ें हमें कट करके ही डालना है। यकीन मानिए इसका टेस्ट, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगेगा आपको। पिसी सब्ज़ी तो आपने खाई होगी पिसी पालक की, लेकिन इस तरीके से कभी बना कर देखिए। और अब इस स्टेज पे मैं नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार, आप बाद में ही डालें। और ढक के हम पाँच मिनट के लिए रख देंगे, जिससे हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ। और यहाँ हम चलते हैं राइस की प्रिपरेशन करने। दो कप मैंने राइस लिए हैं, इसे हम अच्छे से साफ़ पानी से सात से आठ बार धुल लेंगे। और ये देखिए धुल लिया है। और इसे हम दो कप राइस के संग हम इसमें डालेंगे तीन कप पानी, ठीक है। तो इस तरीके से हमने तीन कप गर्म पानी लिया है और ढककर हम इसे भगोने में ही रखेंगे। खुले बर्तन पर रख रहे हैं इसलिए हम इसे एक से दो बार चेक करते जाएंगे, वरना ये ऊपर उबलने लगता है। और यहाँ पर हम अपनी सब्ज़ी चेक कर लेते हैं, सब्ज़ी का मतलब मसाला चेक कर लेते हैं, क्योंकि पाँच मिनट हो गए हैं। तो ये हम क्या कर रहे हैं कि सारे काम एक साथ करते जा रहे हैं ना, तो ये बहुत जल्दी हो जाएंगे। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बटर लिया है क्योंकि हमारे मसाले भुन गए हैं, मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो इधर पे हम वन टेबल स्पून लगभग बटर डाल रहे हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, आप यूज़ नहीं करते हैं तो बिल्कुल मत डालें, लेकिन अगर खाते हैं तो ज़रूर डालें, इससे फ्लेवर टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अब मैंने अपने पनीर को इसमें ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर से वापस से हम इसे तीन से चार मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तो इससे क्या होगा, ग्रेवी अच्छे से पनीर सोक कर लेगा। और यहाँ हम एक से दो बार ये देखिए चेक भी करते जा रहे हैं अपने राइस, क्योंकि उसमें उबाल आती है ना तो फिर वो गैस ख़राब हो जाएगी, है ना। तो हल्का सा ढक्कन उठा के एक से दो बार चेक कर लें। और यहाँ हमारे तीन से चार मिनट हो गए हैं। तो, तो ये जो हमने पालक उबाली थी ना, इसको हमने कुकर में ही अच्छे से मैश कर लिया है। और मैश करके जो भी उसमें पानी था वो भी हमने नहीं हटाया है उसको, और सारे के सारे पालक को हमने इसमें ऐड कर दिया है। इसे डायरेक्ट डालना है, पीसना नहीं है, मिक्सर नहीं करना, कुछ भी नहीं करना है। आप देखेंगे आपको ढाबा और रेस्टोरेंट में इसी तरीके से बनाते हैं और ऐस इससे क्या होगा, टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। आप पीस के पालक बनाएं और इस तरीके से पालक बनाएं, बहुत ज़्यादा टेस्ट में अंतर होता है। इस तरीके की पालक में स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब हमारा लगभग सब्ज़ी पक कर रेडी हो गई है। तो मैंने वन फोर टी स्पून के तकरीबन हल्का सा गरम मसाला डाल दिया है। और यहाँ देखिए कसूरी मेथी ली है हाफ टी स्पून, इसे हाथों से मसल कर इसमें डाला है, इससे इसका फ्लेवर और भी अच्छा हो जाएगा। और सभी को हम मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई palakpaneer की। तो गैस मैंने बंद कर दी है और इसे हम चलते हैं कैसरोल में ट्रांसफ़र करने। देख सकते हैं अब हरे धनिया से हम गार्निशिंग करेंगे। सब्ज़ी भी हमारी बनकर रेडी हो गई है। चलिए अब वापस हम खीर बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स आज हम सेवइयों की खीर बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए मैंने हाफ टी स्पून घी लिया है और उसमें अपनी सेवइयाँ डाल दी हैं। और ये देखिए भगोने में, और थोड़ा सा ही हम इसे रोस्ट करेंगे, बट लो फ्लेम पे करेंगे क्योंकि बहुत ही लाइट होती हैं, ये तुरंत से जल जाती हैं। और ये पहले से ही थोड़ा बहुत भुनी हुई होती हैं, भुनी हुई सेवइयाँ ही मैं मार्केट से लेके आती हूँ। और थोड़ा सा हम इसे पानी से पकाएंगे। तो मैंने हाफ कप लगभग पानी डाला है, गर्म पानी, और इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए ही रखा है। और ये देखिए इतनी सी हमारी पकनी चाहिए, मतलब सॉफ्ट हो जानी चाहिए। इसके बाद हम इसमें तुरंत से दूध ऐड कर देंगे। दूध मैंने लिया है एक लीटर।
है ना। तो वन लीटर मैंने दूध लिया है और इसे हम डाल देंगे और जब तक इसमें एक उबाल नहीं आ जाती है तब तक हमें इसमें कोई भी चीज़ें नहीं मिलानी है और बराबर से हम इसे चलाते रहेंगे। और ये देखिए हैं, उबाल आने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा ही मैं डालूँगी ये ड्राई फ्रूट्स। इसमें काजू बादाम पिस्ता लिए हैं मैंने, इनको छोटा-छोटा कट कर लिया है और हम इसे डाल देंगे। साथ में ही इसको भी उबालते जाएंगे और ये थोड़े से पत्ते मैं केसर के डाल रही हूँ, इससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा, टेस्ट भी अच्छा आ जाएगा। और ये थोड़ा सा ही मैं इसमें डाल रही हूँ इलायची पाउडर और इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आना है, ये समझ लीजिए, तो ये ज़रूर डालिएगा। और ये लीजिए हमारी खीर अच्छे से खौल रही है, तो मैंने इसमें वन एट कप शक्कर डाली है और शक्कर आप अपने स्वाद अनुसार डालें। वैसे नॉर्मली ये शक्कर इतनी परफेक्ट है इसके लिए, लेकिन फिर भी अगर आप थोड़ा सा भी मीठा ज़्यादा खाते हैं तो थोड़ा बहुत शक्कर कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। मैं इतना ही खाती हूँ तो इतनी ही डाली है। और लीजिए हमारी खीर अच्छे से खौल रही तो इसे मैंने गैस पे छोड़ दिया पाँच से सात मिनट के लिए, पकना ज़रूरी है। यहाँ हम अपना दही बना लेते हैं, मतलब रायता बना लेते हैं और डिनर तैयार कर रहे हैं और रायता ना हो ये तो हो ही नहीं सकता। तो मैंने दही को अच्छे से फेंट लिया है और इसमें डाला है थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार, वन फोर टी स्पून मैंने जीरा पाउडर, वन फोर टी स्पून ही मैंने डाला है इसमें चाट मसाला और थोड़ी सी ही चिली फ्लेक्स डाली है। और आज हम बूंदी का रायता बना रहे हैं तो मैंने थ्री टेबल स्पून इसमें बूंदी ऐड की और सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और एक छोटा सा तड़का लगाएंगे जिसमें वन टेबल स्पून मैंने देखिए ऑयल लिया है, वेजिटेबल ऑयल, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हींग और एक हरी मिर्च डाली है इसमें और इसको हम अच्छे से कड़का लेंगे। और जैसे ही कड़क जाएगा तो उसमें छोटी वाली वो जो लाल मिर्च होती है मैंने वो ऐड कर दी और गैस को बंद कर दिया और यहाँ पर आके प्यारा सा एक तड़का लगा दिया है और थोड़े से हमने धनिया से गार्निशिंग कर दिया और हमारा दही का रायता रेडी हो गया है, मतलब बूंदी का रायता रेडी हो गया है। बची हैं हमारी रोटियां, तो रोटियां हम सबसे लास्ट में बना रहे हैं सिर्फ इसीलिए कि जिससे वो गर्म रहें। सभी चीज़ों को मैंने लगा लिया है, अच्छे से तैयार कर लिया है, सिर्फ रोटियां बची थी तो यहाँ मैंने रोटियां बनाती जा रही हूँ और मैंने सैलेड भी बीच में तैयार कर लिया है अपना। और ये देखिए इस तरीके से हम सारी की सारी रोटियां बना लेंगे। यकीन मानिए बहुत जल्दी खाना बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है और घर का खाना तो हमेशा Healthy होता है। घर के खाने की तो बात ही कुछ और है। आप रेस्टोरेंट जाते हैं, टाइम इतना लगता है, ठीक है जाते हैं, लेकिन कभी यदि मन नहीं है रेस्टोरेंट जाने का तो आप घर पे भी इस तरीके से बहुत ही स्वादिष्ट और healthy Indian full dinner recipe तैयार कर सकते हैं। और ये लीजिए हमारी खीर भी बनकर रेडी हो गई है। पाँच से सात मिनट हो गए हैं तो बगल वाली गैस में रखिए, मैं उसे बंद कर देती हूँ और चलिए कैसरोल में इसे पलट लेते हैं। ये देखिए कितनी डिलीशियस खीर बनी है। फ्रेंड्स एक बार इस तरीके से खीर बनाकर ज़रूर देखिएगा, मिनटों में बनती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। और हमारा फुल डिनर देख सकते हैं रेडी हो गया है। तो चलिए खाना परोस लेते हैं थाली में। और जो आप ये बर्फ़ी देख रहे हैं ये मोहन थाल है, ये इसकी रेसिपी मैंने शेयर कर दी है, आप चाहें तो इसे चेक कर सकते हैं यूट्यूब पे मेरे चैनल पे।
और हाँ, मेरी रेसिपी, मेरा तरीका आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और मैं इसी तरीके से आप सभी के साथ डिनर, थाली सभी की रेसिपीज़ लाती रहूँगी। और आप किसी और भी चीज़ की रेसिपी देखना चाहते हैं तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वो भी शेयर करूँगी। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।